मित्रों, पेपर टू के सिलेक्टेड टॉपिक का Revision कर रहे हैं। Kigali and other international climate treaties वो देख लिया। अब ये Referendum और रेफ्यूजी क्राइसिस दूसरे देशों में, जिससे हमने क्या सबक लेना है, impact and lessons for India, ऐसा एक Polity का प्रश्न तैयार करते हैं। अगेन स्क्रीन के ऊपर आपके वो प्रश्न दिखेंगे, आप वीडियो पॉज करेंगे, उसका जवाब लिखें, फिर वापस वीडियो रिज्यूम करें, टॉपिक पढ़ेंगे, मॉडल आंसर देखेंगे। पहला प्रश्न, from the recent international experiences examine the feasibility of adopting referendum as an instrument to give voice to the citizens of India. विदेश के अंदर हाल के समय में जो Referendum हुए हैं, जन-पृच्छा हुई है, उससे आ, क्या हम भारत में भी ये चीज़ लागू होनी चाहिए ताकि सिटीजन्स को और आवाज़ मिल सके? पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, in the light of refugee crisis in European Union discuss the necessity of proper framework for refugee and asylum seekers in India. European Union के अंदर ये जो शरणार्थियों की पूरी आपदा क्राइसिस हो गई है, उस अनुसंधान में क्या भारत में हमें और क्या सुधार करने का जरूरत है? सो पॉज द वीडियोज, एक सवाल के लिए आठ मिनट, उस हिसाब से पॉज करें, जवाब लिखें, फिर वापस आइए। Welcome back, I hope कि आपने जवाब लिखे हैं। एक एक करके आगे बढ़ेंगे। सबसे पहला Referendum का प्रश्न, तो ऑब्वियसली उसका इंट्रोडक्शन हम कैसे बनाएंगे, डिफाइन करना आसान रहेगा। डेफिनेशन क्या होता है Referendum का? It is a vote where citizens can express their views on a particular policy issue. तो फिर ये मतलब वोटिंग करना है तो इलेक्शन से अलग कैसे है? It is different from election, क्योंकि वहां पर तो पब्लिक ऑफिस को फिलअप करने के लिए वोटिंग किया जाता है। जब कोई नीतिगत विषय के ऊपर लोगों की राय मांगी जाए तब उसे हम Referendum या जन-पृच्छा कहते हैं। अब प्रश्न ये था कि हाल के समय में जो रिसेंट इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है उस अनुसंधान में बताइए कि क्या भारत में करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो एक एक करके तीन बड़े ऐसे केस देखते हैं। मित्रों, ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे हैं, ये जनाब का नाम है प्रेसिडेंट जुआन सांटोस, कोलंबिया के प्रेसिडेंट हैं। इनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला है क्योंकि उन्होंने वहां के ये जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप थे, FARC, ई एल एन वगैरह, उनके साथ एक पीस डील अग्रीमेंट किया स्पेन के कार्टाजिना शहर में। तो ये हमें इस प्रश्न में आराम से दिमाग में विजुलाइज हो सके उसलिए मैं शब्द प्रयोग करूंगा FARC नहीं, नक्सली, कि ये प्रेसिडेंट ने नक्सलियों के साथ शांति मंत्रणा का ही प्रस्ताव किया, जिसका कंक्लूजन ये था पीस डील का कि ये दोनों साइड वाले सिविल वॉर का अंत करेंगे, ये नक्सली अपने हथियार त्याग कर देंगे, मुख्य धारा में उनको सम्मिलित किया जाएगा। So leftist rebel wing groups FARC E L N they will join the political process. अब ये पीस अग्रीमेंट साइन हुआ है, प्रेसिडेंट जुआन सांटोस इसे वापस कोलंबिया ले जाकर लोगों को प्रश्न पूछते हैं कि क्या आपको ये मंजूर है कि नहीं, क्या हम इस पीस डील को लागू करें कि नहीं। तो इस प्रकार का ये Referendum जन-पृच्छा किया गया। देखते हैं क्या आउटकम आया।
पूरे कोलंबिया देश की जितनी एलिजिबल वोटर्स हैं उसके 62% they did not vote. क्यों? क्योंकि हरिकेन मैथ्यूज के चलते उनको अपनी जान माल की सलामती की ज़्यादा चिंता थी कंपेयर टू कि ये वोटिंग करने जाएं। So it shows the first lesson कि भाई Referendum के अंदर events unrelated to subject they can influence के how many people will vote. तो अभी 38% ऑफ the Janata is voted, तो उससे जो जवाब आए वो पूरी देश की भावना है ऐसा नहीं बोल सकते। और भारत जैसे बड़े देश में तो कहीं ना कहीं कोई बाढ़ सूखा कुछ ना कुछ चलते रहता है, तो ये उस कारण से भी हम लागू करना नहीं सकते। अब ये जो 38% लोगों ने वोट किया उन्हें ये पूछा गया कि क्या ये नक्सलियों वाला पीस अग्रीमेंट लागू करे कि नहीं करे। सो 49.8 सेड यस, 50.2 सेड नो। तो अगेन एकदम पेपर थिन मार्जिन से ये लोग जीत गए और कि ये पीस डील हमने लागू नहीं की है, नहीं करनी है। अब आप समझिए ये यस बोलने वाले कैसे लोग होंगे। ये मेन कैपिटल नहीं, दूर दराज के इलाकों में जो रहते हैं, ऐसे स्वाभाविक है वहाँ पर सरकार की रीच कम होती है, तो वहाँ नक्सलियों का प्रभाव ज़्यादा, उनका वायोलेंस, एक्सटोर्शन, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग, ये सबसे वो लोग तंग आ गए थे कि पिछले 52 इयर्स में ढाई लाख से ज़्यादा लोग मर गए हैं। सो देयर वर डेस्परेट कि भाई ये पीस डील कुछ कंक्लूड हो और वापस जिंदगी पटरी पे आए। और नो बोलने वाले वो भी आप समझिए हार्डली जो अपना मार्जिन बन रहा है 54,000 वोटर्स के मार्जिन से ही ये प्रस्ताव डिफीट हो गया। ये जो लोगों ने विरोध किया इस पीस डील का, उनका क्या रीज़न था? पहला कि ये पीस डील में सब प्रावधान ऐसे हैं कि जो नक्सली नेता अपने सारे गुनाह कबूल कर लेंगे तो उन्हें जेल में नहीं भेजेंगे, फांसी नहीं देंगे, बस ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा। उसी प्रकार ये सभी नक्सलियों को स्टाइपेंड दिया जाएगा। उनमें से जो अपनी स्टार्टअप शुरू करना चाहे तो startup Colombia, stand up Colombia ऐसे स्कीम के अंतर्गत उनको पैसा दिया जाएगा। तो स्वाभाविक है अगर आपके कोई परिजन, कोई मित्र इस इनके वायलेंस में शहीद हो गए हैं, then obviously you will not like कि ये this people are going scot free, तो लोगों का भी विरोध करना भी जायज़ है। उसी प्रकार कुछ लोगों का ये मानना है कि ये नक्सली कोई अपने हथियार डालने वाले हैं नहीं, ये तो बीच में जो भी सीज फायर हो गया अपने आप को और मजबूत करेंगे, they will strengthen their organisational network. And lastly ये प्रेसिडेंट जुआन सांटोस की जो अपोजिशन पार्टीज हैं, उनके पहले वाले जो प्रेसिडेंट है उन्होंने भी बहुत सारा दुष्प्रचार किया कि ये जुआन सांटोस ऐसा आदमी है इसलिए ये जो भी डील करके लाए वो बेकार है, इसका तो नाम two G scam, C W G scam में जुड़ा हुआ है, बाबरी मस्जिद का ध्वंस इसने कराया और आतंकवादियों को भी कान्हार यही छोड़ के आया था। तो अगर अब ये आदमी ये बोलता है कि नक्सलियों के साथ पीस मंत्रणा, तो हमें उसका उल्टा ही करना चाहिए, that is कि we should oppose and say no. तो यहाँ से हमको क्या लेसन मिलता है कि leaders and events unrelated to the subject they can influence the voting pattern. तो इसलिए भारत जैसे बड़े देश में ये करना उपयुक्त नहीं होगा। <clears throat> और सबसे कठिन मसला ऐसे बावन साल से जो लड़ाई चल रही है उसके बारे में आप क्या सारे इशू को बस इतने में डिस्टिल कर सकते हो कि यस या नो? आप जनता से केवल इतना पूछ सकते हो। No, it should be more refined. आप ये पूछिए कि क्या पीस डील को अप्रूव करना चाहिए, क्या ये नक्सलियों को जेल में भेजना चाहिए, क्या उनको स्टाइपेंड देना चाहिए, क्या उनको चुनाव में भाग लेने का मौका देना चाहिए। इस प्रकार से एक एक प्रश्न के ऊपर जनता से पूछा जाए, strongly disagree, agree, neutral and so on, फिर वो रिफाइन करके जो जवाब मिले उस हिसाब से पॉलिसी तय हो, तब जाके कुछ हम ये बोल सकते हैं कि ये बराबर से Referendum हुआ। बट आप समझिए, ऐसा अगर पूछ पूछ के चलने गए, मान लो जनता से कि भाई उनको जेल में मत भेजो बट उनको इलेक्शन भी मत लड़ने दो, अगर ऐसा कुछ किया गया तो नक्सली विरोध करेंगे कि भाई <clears throat> ये तो 38% ऑफ द पीपल है वोटेड, तो ये पूरी जनमानस की भावना नहीं है। तो फिर क्या जुआन सांटोस वापस जनता से दूसरा Referendum कराएंगे, तो फिर टू फ्रो टू फ्रो चलेंगे, तो फिर काम कब होगा? सो इलेक्टेड चुनाव होके जो सरकार आई है वो खुद से निर्णय ले, वो बराबर ही है, वो हर एक बात में ऐसे पूछ पूछ के नहीं कर सकते। 2016 में एक और बड़ा Referendum हुआ, BREXIT. यूनाइटेड किंगडम के लोगों से ये पूछा गया कि should we leave European Union और should we stay in the European Union. Voting में पता चलता है कि भाई एलिजिबल वोटर्स में से 72% ऑफ द पीपल वोटेड। तो चलिए यहाँ तो सब majority of the people participate. Outcome क्या आया? 51.9% ने बोला कि यूरोपियन यूनियन से छोड़ देना चाहिए, 48.1 ने बोला कि नहीं, हमने यूरोपियन यूनियन में ही रहना चाहिए। ये यहाँ पर भी रिसर्चर ने पाया कि ये वोटिंग खत्म होने के बाद एक हफ्ते बाद रिसर्चर ने लोगों से पूछा कि आपने कहाँ पर वोट किया था, रिमेन वाले में कि लीव वाले में। Many of the people they did not even recall कि हमने क्या वोट किया था। तो मतलब आप समझिए कि ब्रिटेन की जनता दारू पी के उनका दिमाग इतना खराब हो गया कि एक हफ्ते बाद याद नहीं रहता। तो अपने गांव में अनपढ़ गंवार लोग वो तो देसी दारू पीते हैं, तो उनका दिमाग तो और खराब हो गया होता because of those harmful chemicals in the sewers, right. तो ऐसे लोगों के हाथ में हम क्या कुछ पूछ के आगे बढ़ सकते हैं। सेकेंडली, ये भी पाया गया कि मीडिया का जो कैंपेन चलता है उस प्रकार से people switch their opinions very quickly. जैसे आपने हिलेरी वाले और डोनाल्ड ट्रंप के सामने जो जो प्रचार होते हैं, अचानक से वोट स्विंग देखने को मिलता है, मूड स्विंग देखने को मिलता है। So that is possible in India also. तो इस कारण से भी ये सही नहीं रहेगा। और आप देखिए कि ये पूरे BREXIT में हार्डली 3.7% मार्जिन से ही पूरा निर्णय लिया गया। बाकी करीब करीब आधी जनता ब्रिटेन की दे आर वांटिंग कि भाई हमने तो यूरोपियन यूनियन में ही रहना चाहिए था। और भी हमने पाया कि ये जो लीव कैंपेनर्स, मतलब यूरोपियन यूनियन छोड़ दो, इस प्रकार के नेता, उन्होंने लोगों को बहुत इन्फ्लुएंस किया using political messaging. Political messaging का मतलब आप तथ्यों को तोड़ मरोड़ के ऐसे पेश करें ताकि आपका प्रमुख लगे और सामने वाले की बात गलत रूप से गलत लगे। सो दे स्पिन्ड एवरीथिंग कि भाई ये देखिए यूरोपियन यूनियन में रह रहे हैं इसलिए इतने सारे refugee and migrants are coming into Britain, जिसके चलते हमारी नौकरियाँ चली गई। और वो जो हमने पढ़ा था पहले ऑल्ट राइट, उसी प्रकार से यहाँ पर भी कि ये दूसरे धर्म के लोग, दूसरी रेस के लोग, उनसे हमारा संस्कृति सब कुछ खराब हो रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए। मिसलीडिंग एंड डिसऑनेस्ट सिग्नलिंग उन्होंने दिया कि अगर हम यूरोपियन यूनियन में रहेंगे तो हमें यूरोपियन यूनियन के बजट में इतना सारा पैसा देना पड़ेगा, लेकिन सामने ट्रेड में हमको इतने परसेंट ही फायदा होता है, and so on and so on. So all that thing were done. Media का बहुत बायसनेस रहा और यहाँ पर भी एंटी कैमरूनिज्म चला कि ये डेविड कैमरून ने बाबरी ध्वंस किया, कंधार में वो आतंकवादियों को छोड़ के आया, two G scam, C W G scam, इन सब में इसका नाम है। तो अब अगर वो ऐसा कहता है कि यूरोपियन यूनियन में रहना है, then we must do the opposite और हमने यूरोपियन यूनियन छोड़ देना चाहिए। So again events and leaders unrelated to the subject they can influence the voting pattern. और इससे ये जो पूरा alt right movement, political messaging, media biasness, they are subverting the democracy rather than helping them through referendum. और यहाँ पर भी वही बात कि इतना बड़ा फैसला और आप ऐसे कैसे उसे डिस्टिल कर सकते हैं कि लीव या रिमेन, है ना। बहुत रिफाइन तरीके से पूछना चाहिए कि क्या ब्रिटेन ने यूरोपियन यूनियन के साथ अपना आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन उसमें सुधार करने चाहिए? क्या आपको ये लगता है कि यूरोपियन यूनियन में पार्लियामेंट में ब्रिटेन को ज़्यादा सीट मिलनी चाहिए? क्या वीज़ा पॉलिसी में बदलाव होना चाहिए? क्या हमें यूरोपियन यूनियन के बजट में ज़्यादा पैसा देना चाहिए कि कम पैसा देना चाहिए? क्या यूरोपियन यूनियन हमारे ऊपर जो एनवायरमेंटल नॉर्म्स, टैक्स सब्सिडी उसके प्रोविजन डाल रहा है, क्या वो हमारे हित में है कि अहित में है? क्या यूरोपियन यूनियन से जो यूरो ब्रिटेन के अंदर निवेश होने को आता है उस पर फुल कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? और ये सभी प्रश्नों पर जनता से फिर आप पूछिए, strongly agree, disagree, neutral agree, strongly agree, और उस हिसाब से आप पॉलिसी बनाइए कि या तो हमने एग्जिट करना है या फिर कि रिफाइन करना है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। अब यहाँ पर भी वही बात कि सामान्य जनता को आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दे कैन प्रोजेक्ट की बजट कंट्रीब्यूशन से हमें ये होगा या फुल कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी से ये लाभ नुकसान होगा भविष्य में। तो ये सब these things are better left to the policy makers, specialist, bureaucrats, elected representatives. हर एक बात पूछ पूछ के नहीं कर सकते। तीसरा एक बड़ा Referendum 2014 में स्कॉटलैंड के लोगों से पूछा गया कि क्या आप हमने इंग्लैंड से आज़ादी मिलनी चाहिए कि नहीं। यहाँ पर हम पाते हैं कि 85% of the eligible voters participated, तो ये तो बढ़िया बात है, लेकिन किसने पार्टिसिपेट किया? यहाँ पर ये शर्त थी कि इंग्लैंड से स्कॉटलैंड को आज़ादी मिले, इसके Referendum में वोट कौन करेगा? केवल स्कॉटलैंड के वो लोग ही वोट कर पाएंगे, क्योंकि आप समझिए अगर ब्रिटेन के लोग भी मतलब यूनाइटेड किंगडम के भी करेंगे तो मेजोरिटेरियन के हिसाब से तो वो कभी आज़ादी उसे मिलेगी ही नहीं। तो ये सिद्धांत अपनाया गया कि ये Scotland, Scottish independence referendum only people of Scotland can vote.
अब अगर ऐसे कोई सिद्धांत भारत में माने जाए then it will be very dangerous कि कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, पंजाब, इनको यहाँ से अगर उनके कोई अलगाववादी नेता ये बोले कि हमें अलग देश चाहिए और इसके वोटिंग में केवल कश्मीरी ही वोट कर पाएंगे, then it will harm the democracy. Bharat की ये जो एक भारत, अखंड भारत, दीनदयाल की वन इंडिया, धर्म, वो सारी पॉलिसी का क्या, राइट। और अब बेरोजगार युवकों को पैसा दे के अगर कश्मीर में पत्थर भी फिंकवा सकते हैं तो वोट भी करवा सकते हैं कि भारत से अलग देश बनाना है। पंजाब में भी ड्रग्स लेके लेके उनको, उनका दिमाग इस प्रकार से कर देंगे कि उसे सही गलत का ज्ञान ही ना और वो कुछ भी कर दे। तो बाकी के भारत ने जो इतना टैक्स का पैसा दिया उन्हें मदद करने के लिए, इतने जवान जो शहीद हुए उनका क्या? So that type of logic से अगर भारत में चलेंगे तो हमारा देश टूट जाएगा। So referendum is not good for us. खैर यहाँ पर भी क्या आउटकम आया, 85% of the Scotland people voted, जिसमें से 44% ने बोला कि इंग्लैंड से आज़ादी मिलनी चाहिए और 55 ने कहा कि नहीं, हमें साथ में रहना चाहिए। लेकिन इसके ये तो हुआ 2014 में, और उसके बाद ये 2016 BREXIT में जब ब्रिटेन ने खुद निर्णय लिया कि भाई हम यूरोपियन यूनियन से निकलने वाले हैं, तो अब ये स्कॉटलैंड के अंदर ये लीडर्स बोल रहे हैं कि वापस Referendum होना चाहिए, क्योंकि स्कॉटलैंड वो अलग से, हमें तो यूरोपियन यूनियन के साथ चलना है। तो मतलब पहले का Referendum किया उसका अब कोई मतलब नहीं है, तो बोल रहे हैं कि वापस से Referendum करो, हमें आज़ादी चाहिए। तो हर बार अगर ऐसे करते रहे तो cost of conducting the process सबसे नुकसान होगा। तो भारत जैसे बड़े देश में ये लाभकारी नहीं है। खैर इंटरनेशनल एक्सपीरियंस से हमें क्या सीखने को मिला? अब मान लो कि वो सिद्धांत से भारत में चले तो क्या क्या हो सकता है नेगेटिवली। सपोज ऐसा कोई प्रस्ताव आए कि ट्रांसजेंडर पीपल को भी ओबीसी कैटेगरी में शामिल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, हाँ या ना, इस पे आप करिए Referendum. तो प्रश्न होता है कि इसमें कौन वोट दे पाएगा? अगर पूरी भारत की जनता से वोट मांगने जाएंगे तो मेजोरिटेरियन में प्रिवेल और उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा। अगर आप ऐसा सिद्धांत करें कि स्कॉटलैंड की तरह केवल विक्टिम कैन वोट, तो ट्रांसजेंडर को भी वोट देने पड़ेगा और बाकी के ओबीसी को भी, because they are also affected parties. अगर ऐसा करके Referendum कराया then again it will be defeated, क्योंकि बाकी के ओबीसी ये बोलेंगे कि ये नई कैटेगरी, ये लोग भी आ जाएंगे, then competition will increase within our this domain. अगर आप ऐसा बोले कि केवल ट्रांसजेंडर लोग ही इस Referendum में वोट कर पाएंगे, तो फिर प्रश्न आएगा कि आइडेंटिफिकेशन इशू, ज़्यादातर आईडी कार्ड में इस प्रकार से थर्ड कैटेगरी का जिक्र नहीं है, तो फिर आप बोलेंगे अच्छा तो वहाँ पर डॉक्टर और पुलिस को इंस्पेक्शन के लिए रखिए। तो आप समझिए कि ट्रांसजेंडरिज्म वो केवल फिजिकल ट्रेट से नहीं है, it can be psychological also. तो फिर आप कैसे फाइंड करेंगे? और तो मतलब आइडेंटिटी इशू खड़ा हो गया, and it will lead to low turnout. तो फिर सौ पाँच सौ लोगों की वोट से आप बोलेंगे कि करना चाहिए नहीं करना, so again useless thing. Suppose हम इसके लिए कराएं कि क्या जाट लोगों को ओबीसी कैटेगरी में शामिल करना चाहिए, और यहाँ पर मान लो कि हो सके कि ओबीसी और प्लस जाट पीपल ऐसा करके पूरे का वोटिंग कराएं, स्टिल मेजोरिटेरियन में प्रिवेल और उनको ये मिल जाए। बट आगे चल के हमको पता है सुप्रीम कोर्ट ने वो तो क्वॉश कर दिया था। तो अगर कोई ऐसा Referendum हुआ जो कि हमारे संविधान के प्रावधानों के खिलाफ है, then judicial review will revoke it, destroy it, तो फिर वो पूरा जो खर्चा किया Referendum का वो तो यूजलेस एक्सरसाइज हो जाएगी।
तो सोशो पॉलिटिकल इशू के ऊपर हम Referendum करना उपयुक्त नहीं होगा भारत में। इकोनॉमिक इशू में Referendum कराएं। Should we implement goods and services tax in India? तो देखिए टाइम्स ऑफ India के अंदर हेडलाइन ऐसी है, GST rate will have short lived impact on inflation says RBI. तो ये हेडलाइन पढ़ के आपके दिमाग में क्या आएगा? थोड़ा पॉजिटिव फीलिंग, ओके इन्फ्लेशन होगा बट शॉर्ट लिव्ड इंपैक्ट होगा ऐसा आरबीआई, तो मतलब कि करना चाहिए, थोड़ी तकलीफ हम सह लेंगे। इकोनॉमिक टाइम्स में हेडलाइन ऐसी है, RBI gives thumbs up to 18% GST rate. तो अगेन पॉजिटिव फीलिंग आएगी, हाँ हाँ तो आरबीआई ने अगर अच्छा बोला है, थम्स अप दिया है, then it should be good. तो ऐसा लोग जो पढ़ के आएंगे they will vote in favour of GST. लेकिन जो प्रजा गुजराती न्यूज़पेपर पढ़ती है, ये क्या लिखा है हेडलाइंस दिव्य भास्कर के अंदर, जीएसटी से सर्विस टैक्स 15% से बढ़ के 18% हो जाएगा और महंगाई भी बढ़ेगी। अब आप समझिए ये वर्डिंग कैसा है कि दिमाग में हम नेगेटिव फीलिंग आती है, अच्छा सर्विस टैक्स बढ़ेगा, मोंघवारी बढ़ेगी। सो अगर ये ऐसा पढ़ के जो आएगा that person will vote in against GST in the referendum. तो मतलब कि इस प्रकार से जो कंस्ट्रक्टिव और रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म होना चाहिए वो भारत के अंदर स्पेशली वर्नाक्यूलर न्यूज़पेपर के अंदर है नहीं, और ज़्यादातर अपनी जनता यही ऐसे ही न्यूज़पेपर पढ़ती है, तो इकोनॉमिक इशू पे तो उनसे पूछ के कुछ करेंगे तो वो लाभकारी नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, हमने देखा कि सोशो पॉलिटिकल इकोनॉमिक इशू पे हम Referendum कराना उचित नहीं है। और दूसरी बात, ऐसा नहीं कि Referendum नहीं है तो जनता को बोलने के लिए कोई अवसर ही नहीं है। Federalism itself is giving this thing. अब फॉर एग्जाम्पल कि पूरे भारत के अंदर वोटिंग हुआ और मोदी सरकार आ गई, फिर भी कुछ राज्य ऐसे होंगे कि जहां उनकी आइडियोलॉजी मोदी के बराबर कैपिटलिज्म प्रो मार्केट प्रकार की नहीं हो, तो उन राज्यों के लोगों को भी वॉइस तो है। जीएसटी लागू करना है कि नहीं करना है, तो अलग-अलग विधानसभाओं में भी वो अमेंडमेंट पास कराना था। तो वेस्ट बंगाल उन्होंने लोगों ने अपनी जो सरकार चुन के लाए हैं उन्होंने तय किया कि भाई GST bill will be put indefinitely on back burner in West Bengal Vidhan Sabha. तो ये फेडरलिज्म से वहाँ की जो भी जनता और उनका जो मानस था अपने जनप्रतिनिधियों से उन्होंने आवाज़ दे दी। उसी प्रकार आप ये कहें कि भाई ये रेखा, सचिन तेंदुलकर और दूसरे ऐसे आर्टिस्टिक स्पोर्ट पीपल, तो उनको भी वॉइस है। देखिए नॉमिनेटेड होके चले जाएं राज्यसभा में और फिर वो वहाँ पर फेवर या अगेंस्ट वोट कर सकते हैं। तो फिर ये तो नहीं है कि किसी को वॉइस नहीं दिया हमने। सपोज ये अरविंद केजरीवाल ने 21 एमएलए को पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बना दिया, आपको इससे विरोध है तो कोई इसमें Referendum की क्या मांग करनी है, सीधा दिल्ली हाईकोर्ट में फरियाद करो और उसे रद्द करवा दो। ठीक, ये कंस्ट्रक्शन का कूड़ा कबाड़ सब लेके व्हीकल जाते हैं आपके घर के पास, वो पूरे धूल मिट्टी आती है, आपको तकलीफ है, क्या Referendum करना, एनजीटी में जाके फरियाद करो, देखिए उसको प्रतिबंध कर दिया।
ममता बनर्जी ने बीच में ये कुछ नियम किया था कि आज दुर्गा पूजा का और दूसरे दिन मुहर्रम है तो ये सारी मूर्तियों का विसर्जन इस टाइम के बाद नहीं करेंगे वगैरह। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि इसके कारण माइनॉरिटी अपीजमेंट हो रहा है तो आप कोलकाता हाईकोर्ट में फरियाद करिए, पिटीशन डालिए, और हाईकोर्ट ने उसे बंद करवा दिया। अगर आपको ये इच्छा है कि पॉलिटिकल पार्टियां वो भी राइट ऑफ इन्फॉर्मेशन के दायरे में आने चाहिए तो आप सीधा सी आई करिए, और सी आई सी ने जजमेंट दिया है कि yes they will have to come under the RTI ambit. तो मतलब कि ये PIL, judiciary, various statutory and constitutional bodies, RTI, इन सब से जनता के पास वॉइस तो है ही, अलग से कोई Referendum की कोई भारत में कोई ज़रूरत नहीं है। And Gram Sabha is the ultimate manifestation of referendum. ऊपर से मनरेगा का पैसा आता है, तो अब ये पैसे से हमने स्कूल का बाग बगीचा ठीक करना है, वहाँ प्लेग्राउंड बनाना है, या कोई वाटर शेड का डेवलपमेंट कराना है, कोई कच्चा रास्ता ठीक कराना है, what we have to do. तो वो ग्राम पंचायत मनरेगा का यूटिलाइजेशन तय करेगी, और बैक एंड के अंदर ग्राम सभा है तो वहाँ वोटिंग से और वो तय कर सकते हैं कि उनके गाँव की क्या प्रायोरिटी है। Same way forest right act, उसके अंदर प्रावधान ये है कि अगर कोई आदिवासी व्यक्ति जंगल के अंदर सालों से खेती कर रहा था तो उसके वो जो ज़मीन है उसके ऊपर उसे ऑफिशियल लीगल टाइटल दे दिया जाएगा कि आपकी ही ज़मीन है, आपको यहाँ खेती करने की मंजूरी है। तो ये फॉरेस्ट राइट के अंदर ये जो बेनिफिशियरी आइडेंटिफिकेशन करना है, giving land right to tribals, वो कौन तय करती है? ग्राम सभा के अंदर ही उसकी चर्चा से वो होता है। उसी प्रकार ये तेंदुआ लीव्स, then tendu leaves, honey और दूसरी दूसरी माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट, उनका कैसे यूटिलाइज करे, ट्रांजिट सेल प्रोसीड, वो भी ग्राम सभा ही आपस में वोटिंग और विमर्श से तय करती है। सेम वे ये ग्रेजिंग लाइट, चरवाहे की जमीन, अलग अलग नदी तालाब का पानी का उपयोग, उन सब पे ही ग्राम सभा का ही कंट्रोल है। So Gram Sabha is the ultimate manifestation of referendum. तो वहां पर है, उसे आगे कर क्या करेंगे आप? ठीक, इतने मुद्दे पर्याप्त हैं, इसे हम अपना जवाब बनाते हैं कि ये अंतर्राष्ट्रीय अनुभव से क्या आपको लगता है कि भारत में Referendum जन-पृच्छा इस चीज़ को लाना चाहिए। इंट्रोडक्शन में आप क्या करोगे, डिफाइन करोगे, राइट। बॉडी के अंदर ये जो विदेशी अनुभव है उसे क्या सीखा और उसको और एक्सटेंड करके भारत में लाने से क्या फायदे नुकसान हो सकते हैं, और कंक्लूजन क्या अगेंस्ट में लिखेंगे कुछ, बिकॉज क्रिटिकली एग्जामाइन है तो अपना कंक्लूजन फाइंडिंग प्रकार का होना चाहिए, yes no agree disagree something like that करते हैं। देखिए व्याख्या तो कर दी तो वो इंट्रोडक्शन इज कंप्लीट, बॉडी के अंदर लिखते हैं what did you learn from the international experience, FARC Colombia, तो events unrelated to subject can influence, hurricane और डिजास्टर, हमारा तो ईस्टर्न कोस्ट पे बहुत सारे साइक्लोन आते हैं तो दे कैन अफेक्ट पार्टिसिपेशन, और हार्डली पचास हजार वोट से ही वो डिफीट हो गया, तो वो भी ठीक नहीं है। BREXIT, तो इतनी कॉम्प्लेक्स इश्यू को हम केवल यस और नो ऐसे दो आयामों में डिस्टिल नहीं कर सकते हैं। फिर ये मीडिया बायसनेस, पॉलिटिकल मसाजिंग, ये भी चीज़ें हमें नुकसान करती हैं। स्कॉटलैंड के अंदर ये जो सिद्धांत अपनाया गया कि केवल Scottish people will decide whether England से आज़ादी चाहिए कि नहीं, अगर ऐसा भारत में किया गया, नॉर्थ ईस्ट, कश्मीर या कहीं पर भी, then it will affect our एकता और अखंडता को इससे बहुत नुकसान हो सकता है।
ऑफ कोर्स देखिए, मैंने तो सर्च करके बनाए होंगे तो इस प्रकार से मैं लिख सकता हूँ। रियल लाइफ एग्जाम में आप लिखेंगे तो क्या करना है, पहले पैराग्राफ में बस इतना लिखिए, recently this this and this BREXIT, Scotland और FARC का Referendum हुआ था और उसके ऊपर से हमें ये सीखने को मिलता है। ऐसा नहीं कि हर एक का अलग अलग बना के करे, उतना अपने को शायद याद भी ना हो। फिर आप जेनेरिक पॉइंट लिख दो, events and leaders unrelated, media biasness, complex issue को यस नो में डिस्टिल नहीं करते एंड सो ऑन। खैर, तो ये अपना फर्स्ट पैराग्राफ। अभी सेकंड पैराग्राफ में कि भारत में ये अनुपयुक्त क्यों है, हु कैन वोट, वो अपना ट्रांसजेंडर ओबीसी वाला केस, लेवल ऑफ पार्टिसिपेशन, तो टाइम एंड कॉस्ट। मान लो अगर पेरिस समिट या किगाली ये छः महीने के अंदर ही रेटिफाई कर देना था, तो पूरे भारत में चुनाव का आयोजन करने में इतना समय लग जाता है, तो ये टाइम एंड कॉस्ट कंसिडरेशन बहुत मुश्किल है। जनता का level of education, awareness, GST जैसे कॉम्प्लेक्स इशू पे वो क्या बोलेंगे, caste, charismatic appeal of the leader, it plays a lot of role. Rahul Gandhi Raebareli Amethi में जो कहेंगे वो तो वही जनता वहां पर करेगी। साउथ तमिलनाडु के अंदर जयललिता जी जो बोलेंगी तो उनकी प्रजा वही वोट करेगी, तो फिर पार्टिसिपेशन रियल तो है ही नहीं, है ना। रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म, खास करके ये प्रादेशिक भाषाओं के अंदर उसके अखबार वालों को बस दारू पी के लिखना ही आता है, तो that is yet to evolve. फिर ये आर्टिकल 360 एक्ट अमेंडमेंट जो भी करने तो वहाँ राज्य सरकारों की जो वॉइस मिला है अलग से, जैसे कि जीएसटी में, सो इनडायरेक्टली जनता को वॉइस मिला है, ग्राम सभा, आरटीआई, पीआईएल वो सब भी है। बट आई वुड सजेस्ट कि इसे हम बॉडी में ना लिखे, इसको हम अल्टीमेटली कंक्लूजन में ही लिख दे ताकि वो पूरा कंडेंस होके आ जाए। तो कंक्लूजन बनाते हैं, फाइंडिंग क्रिटिकली एग्जामिन के Referendum करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो फाइंडिंग अपना क्या होगा, यस या नो। देखते हैं कि भारत के अंदर आरटीआई, पीआईएल, अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैट्यूटरी बॉडीज, इनकी मदद से ordinary people are able to charter the policy direction, चाहे वो पर्यावरण का मुद्दा हो या भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, आरटीआई के अंदर पॉलिटिकल पार्टी का लाने का मुद्दा हो, कोई भी ऐसे नीतिगत विषयों के ऊपर सामान्य आदमी बिना Referendum के भी पॉलिसी को पूरा प्रवाह वो बदल सकता है यूजिंग these tools, बराबर। And secondly, Gram Sabha itself is a manifestation of referendum, कि वहां पर डेवलपमेंट प्रायोरिटी सारी वोटिंग के थ्रू तय होती है। देयरफॉर ये ग्राम सभा के ऊपर के कोई भी लेवल पे, एट अ हायर लेवल, ग्राम सभा के ऊपर के कोई भी हायर लेवल के पॉलिसी या डिसीजन मेकिंग में referendum will do more harm than good in India. Gram Sabha तक बराबर है, उससे ऊपर आप कोई भी चीज़ पे इसे लागू करने की कोशिश करोगे तो उससे भारत को फायदा कम नुकसान ज़्यादा होगा। एक और बात मित्रों, ये जवाब लिखते वक्त मैंने पाया कि कुछ विद्यार्थी Referendum भारत के लिए क्यों अनुकूल नहीं है, तो ज्योग्राफी, कॉस्ट, अवेयरनेस वो ही लिखते हैं। वो बातें सही है, बट यहाँ पर प्रश्न ये था कि फ्रॉम इंटरनेशनल एक्सपीरियंस, तो आप जो भी लिखे तो कहीं पे कम से कम टर्म तो लिखनी चाहिए कि BREXIT, Scotland, कोलंबिया, और वहां से हम ये सीख के बोल सकते हैं। Like that you have to make the answer, तो ही लगेगा कि आपने प्रश्न के हिसाब से जवाब लिखा है।